उत्तर प्रदेश में एक लेटर इस समय बहुत ज़्यादा वायरल है और चर्चा का विषय बना हुआ है, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस लेटर के अनुसार उत्तर प्रदेश के पर, परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में कुल अध्यापकों की संख्या इतनी है और छात्र संख्या के हिसाब से जो इनका मानक है वो तीस अनुपात एक का है। वहीं पर अगर शिक्षा मित्रों को शामिल कर लिया जाता है तो अनुपात जो है वो बाईस अनुपात एक का हो जाता है। आरटी मानक के अनुसार परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में 30 छात्रों पर एक शिक्षकों की जरूरत पड़ती है और उस हिसाब से उत्तर प्रदेश में आंकड़े बिल्कुल पर्याप्त हैं और यहाँ पर टीचर की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। इस लेटर का ये मतलब सीधे सा निकल करके आ रहा है। अब इस लेटर का चर्चा का विषय बने रहने का प्रमुख कारण ये है कि ये लेटर पर जो नाम अंकित है और जो इनका पोस्ट अंकित है, इनके कार्यालय में दो ग्रुप ऑफ कैंडिडेट उपस्थित थे इस लेटर की सत्यता को जानने के लिए, जहां पर एक ग्रुप ऑफ कैंडिडेट के द्वारा दावा ये किया जा रहा है कि वहां से जो सूचना मिली है वो ये मिली है कि ये लेटर पूरी तरीके से फेक है और इस प्रकार का कोई भी लेटर जारी नहीं किया गया है। वहीं दूसरे ग्रुप ऑफ कैंडिडेट के द्वारा दावा ये किया जा रहा है कि ये लेटर पूरी तरीके से सही है और ये लेटर में जो आंकड़े बताए गए हैं वो पूरी तरीके से सही है। अब इन दोनों के बीच में जो उत्तर प्रदेश के सामान्य डीएलएड अभ्यर्थी हैं वो परेशान हो रहे हैं कि आखिर ये लेटर फेक है या फिर ये लेटर सही है। इसके रिगार्डिंग इस लेटर की प्रमुखता और इस लेटर की प्रभावशीलता इस वजह से भी जानना बेहद ज़रूरी है क्योंकि जो आंकड़े बताए गए हैं उसके हिसाब से ही परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती के रास्ते प्रशस्त होंगे या फिर रास्ते बंद होंगे, ये कुछ सब कुछ तय होना बाकी है। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा अगर आप भी इस मुद्दे से प्रभावित हो रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं इस लेटर के फेक होने या फिर इस लेटर के सही होने पर जाऊंगा ही नहीं, मैं सिर्फ इस मुद्दे पर बात करूंगा कि जो आंकड़े इसमें प्रस्तुत किए जा रहे हैं क्या वो आंकड़े सही हैं या फिर नहीं। अगर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर जानकारी दी गई है कि परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में कुल विद्यालयों की जो संख्या है वो एक लाख ग्यारह हज़ार छः सौ चौदह है और जो छात्रों का रजिस्ट्रेशन है, नामांकन है परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में वो एक करोड़ चार लाख तिरानवे हज़ार तीन सौ नवासी है और जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं रजिस्टर्ड कैंडिडेट की संख्या और जो छात्र जो टीचर्स की संख्या है परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में, ये टीचर सहायक अध्यापक हैं यानी परमानेंट टीचर की बात हो रही है। तो इन छात्रों में अगर इन टीचर की संख्या से डिवाइड कर दें तो अनुपात बताया गया है तीस अनुपात एक का। एक बार हम भी इससे डिवाइड करके देखते हैं कि अनुपात कितना आता है। ठीक है, आप स्क्रीन पर देखिए एक करोड़ चार लाख तिरानवे हज़ार तीन सौ नवासी में इस संख्या से हमें डिवाइड करना है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे छात्रों की संख्या में कुल अध्यापकों की संख्या से मैं जब डिवाइड करता हूं तो pupil teacher ratio, pupil teacher ratio यानी पीटीआर हमें पता चल जाता है, छात्र शिक्षक अनुपात पता चल जाता है जो कि आता है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे थर्टी इस टू वन के आसपास आता है। और उस पत्र में जो दावा किया गया थर्टी इस टू वन, ये लगभग अगर इसको हम लोग राउंड फिगर कर दें तो ये इकतीस अनुपात एक का आ रहा है, ठीक है। वहीं पर दावा ये किया जा रहा है कि अगर इन शिक्षकों में शिक्षा मित्रों की संख्या को जोड़ दिया जाए और तब छात्रों की संख्या से छात्र शिक्षक अनुपात निकाला जाए, जिस, जिसमें सहायक अध्यापक यानी परमानेंट टीचर के साथ साथ जो शिक्षा मित्र हैं इनको भी जोड़ करके अगर टोटल हम लोग छात्र शिक्षक अनुपात निकालें तब अनुपात बाईस अनुपात एक का बताया गया है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये कुल छात्रों की संख्या है, ये परमानेंट टीचर की संख्या है और ये जो संख्या है ये एक तरीके से जो शिक्षा मित्र हैं उनकी संख्या है। और परमानेंट टीचर और शिक्षा मित्रों को मिला करके जो छात्र शिक्षक अनुपात बनता है आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे वो बन रहा है इक्कीस दशमलव सात का। अगर राउंड फिगर कर दें तो बाईस अनुपात एक का, जो कि उस लेटर में भी मेंशन किया गया है। जुलाई माह में उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री जी विधानसभा में एक प्रश्न के जवाब में उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में कुल शिक्षकों के स्वीकृत पद, रिक्त पद और छात्रों के नामांकन के साथ साथ कार्यरत शिक्षकों का आंकड़ा प्रस्तुत कर रहे थे, जो कि लेटर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये जुलाई 2024 में उनके द्वारा जवाब दिया गया था। प्रश्न ये पूछा गया था, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या बेसिक शिक्षा मंत्री जी बताने की कृपा करेंगे कि प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के कितने पद वर्तमान में रिक्त हैं? क्या सरकार प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु टीईटी उत्तीर्ण बीए बीएड बीटीसी डीएलएड डिग्रीधारी अभ्यर्थियों के लिए प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने पर विचार करेगी? यदि नहीं तो क्यों? उनके द्वारा जवाब ये दिया गया जुलाई 2024 में कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रण के अधीन जो भी परिषदीय प्राथमिक विद्यालय हैं उसमें जो स्वीकृत पद है उनकी संख्या चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ छियासी है। ये पीएबी रिपोर्ट के अनुसार उनके द्वारा डेटा दिया गया था। अगर आप पीएबी रिपोर्ट 2021-22 का देखेंगे, मतलब आज से तीन साल पहले की, तो उसमें जो स्वीकृत पद की संख्या थी वो पाँच लाख से ज़्यादा था। उत्तर प्रदेश में जो नीतियां चल रही हैं उसकी वजह से एक लाख से ज़्यादा जो शिक्षकों के पद हैं वो स्वतः ही समाप्त हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो ऐसे विद्यालय जहां पर 30 से कम छात्रों का नामांकन था उनको मर्ज कर दिया गया दूसरे विद्यालय में, और साथ ही साथ एक ही परिसर में अगर परिषदीय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक दो विद्यालय थे तो उनको भी मर्ज कर दिया गया, जिसकी वजह से प्राथमिक विद्यालय का जो प्रिंसिपल का पोस्ट होता है और अपर प्राइमरी का जो असिस्टेंट टीचर का पोस्ट होता है वो सेम रैंक का होता है। तो वहाँ चूंकि मर्ज हुआ दोनों विद्यालय अपर प्राइमरी और प्राइमरी, उस कंडीशन में एक ही प्रिंसिपल होगा, तो अपर प्राइमरी का एक प्रिंसिपल डिसाइड कर दिया गया जो कि प्राइमरी के भी प्रिंसिपल का पोस्ट संभालेगा, और प्राइमरी का जो प्रिंसिपल था वो अपर प्राइमरी में टीचर बन गया। मतलब कि कोई भी हायरिंग नहीं हुई, दोनों विद्यालयों को मिला करके प्रिंसिपल भी हो गया और यहाँ से प्रिंसिपल हटा करके अपर प्राइमरी में टीचर बना दिया गया, तो वहाँ से भी टीचर का पोस्ट खत्म हो गया। तो इस प्रकार से टीचरों के लगभग एक लाख से ज़्यादा पद स्वतः ही समाप्त हो गए हैं। और अभी वर्तमान में अगर आपको याद हो तो एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से मैंने आपको सभी को सूचित किया था कि केंद्र सरकार की एक परियोजना चल रही है जिसके अंतर्गत ऐसे विद्यालयों का नामांकन ऐसे विद्यालयों को चिन्हित किया जा रहा है जहाँ पर 50 से कम छात्र हैं, नामांकन है, और इनको भी बंद करने की प्रक्रिया चल रही है। तो हो सकता है कि जो स्वीकृत पद है इसमें भी भविष्य में जाकर के आपको कमी देखने को मिले, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी ये प्रक्रिया चल रही है। आपने देखा होगा कि हर जिले में बीएसए के द्वारा ऐसे विद्यालयों की लिस्ट जारी की गई थी जहां पर नामांकन 50 से कम है। तो भविष्य में जाकर के अगर ये सैंक्शन पोस्ट की संख्या कम होती है तो कोई बहुत बड़ी आश्चर्य की बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि नीतियां ही इस प्रकार से चल रही हैं पूरे देश भर में और उत्तर प्रदेश में कि विद्यालय बंद होने जैसे नौबत आ रहे हैं। जहां पर देश की जनसंख्या लगातार तेजी से बढ़ रही है और ज़्यादा विद्यालय ओपन करने की जरूरत है, वहीं पर दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश समेत पूरे देश भर में विद्यालय बंद करने की प्रक्रिया चल रही है, जो कि अपने आप में एक आश्चर्यजनक बात है। चलिए खैर लौट आते हैं इस पत्र पर। इस पत्र के अनुसार जो उस समय का सैंक्शन पोस्ट था उसके हिसाब से जो खाली पद बताए गए थे वो पचासी हज़ार एक सौ बारह पद बताए गए थे। इससे सब लोग सहमत होंगे। बाकायदा माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने विधानसभा में ये प्रश्न का उत्तर दिया था, जिससे आप लोग सभी भली भांति अवगत होंगे। उस समय जुलाई में जो इनके द्वारा रजिस्ट्रेशन की संख्या बताई गई थी एक करोड़ पाँच लाख छः हज़ार तीन सौ उन्यासी बताई गई थी, और अभी जो पत्र वायरल हो रहा है उसके अनुसार एक करोड़ चार लाख तिरानवे हज़ार तीन सौ नवासी संख्या बताई जा रही है। क्या ये संख्या इसके करीब नहीं है? क्या ये संख्या इसके करीब नहीं है? लगभग करीब ये माना जा सकता है। ये एक करोड़ पाँच लाख है, ये एक करोड़ चार लाख, लगभग पाँच लाख के आसपास ये भी है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे थोड़ा सा ये नामांकन कम हो रहा है इस वजह से भी, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो नामांकन की संख्या में भारी गिरावट देखने को मिली है अभी इस शैक्षिक सत्र में। और इस शैक्षणिक सत्र में जो छः वर्ष पर कक्षा एक में एडमिशन होने का प्रावधान है उसके वजह से भी बहुत सारे बच्चों का एडमिशन नहीं हो पाया, जिसकी वजह से नामांकन की संख्या कम हो सकती है। ये बहुत आश्चर्य की बात नहीं है। और इसी उत्तर में जो उनके द्वारा बताया गया कि हमारे पास इतने शिक्षक कार्यरत हैं, ध्यान से सुनिएगा, इतने शिक्षक कार्यरत हैं और यहाँ पर छात्र शिक्षक अनुपात इकतीस अनुपात एक का बताया गया। अभी जो मैंने कैलकुलेशन करके बताया उसमें अनुपात कितना आ रहा था, तीस दशमलव नौ नौ आ रहा था, जो कि मैंने आपको राउंड फिगर करके इकतीस अनुपात एक का बताया था, तो लगभग ये उसके बराबर है। उसी के क्रम में अगर शिक्षा मित्रों की संख्या को इसमें जोड़ दिया जाता है तो यहाँ पर अनुपात इक्कीस अनुपात एक का बताया गया और वहाँ पर कैलकुलेशन मैंने करके आपको दिखाया कि बाईस अनुपात एक का आ रहा है। तो जो आंकड़े विधानसभा में प्रस्तुत किया गया राज्य सरकार के बेसिक शिक्षा मंत्री के द्वारा, क्या वो उस पत्र में जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए क्या वो उसके बराबर नहीं हैं? बिल्कुल लगभग आसपास वो बराबर हैं। तो इसमें बहुत आश्चर्य की बात नहीं होनी चाहिए कि वो लेटर फेक है या ओरिजिनल है, उससे मतलब, और वो सवाल भी नहीं होना चाहिए कि वो फेक है या ओरिजिनल है। मुद्दा ये है कि क्या उसमें जो आंकड़े बताए गए हैं वो सही हैं या नहीं। तो आंकड़े जो विधानसभा में प्रस्तुत किए गए माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा, उसके हिसाब से बिल्कुल सही आंकड़े हैं। तो ये लेटर फेक है या फिर आ, सही है, इससे मतलब होना ही नहीं चाहिए। यहाँ पर जो डेटा बताया गया उससे मतलब होना चाहिए, और डेटा हमारा बिल्कुल सही आ रहा है जो कि विधानसभा में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के द्वारा जवाब दिया गया था उसके हिसाब से, ठीक है। अब बड़ा सवाल यह है कि जो वहाँ पे पचासी हज़ार एक सौ बारह पद खाली होने की बात कही गई थी और यहाँ पर उसका जिक्र नहीं है, इसका क्या मतलब है? देखिए, जो भी सैंक्शन पोस्ट होता है पीएबी रिपोर्ट के हिसाब से जो केंद्र सरकार फंड एलोकेट करती है राज्यों में जो विद्यालय होते हैं, जैसे आरटी एक्ट के अनुसार जो अनिवार्य एवं मुफ्त शिक्षा है उसमें राज्य का भी प्रपोर्शन होता है और केंद्र का भी प्रपोर्शन होता है। केंद्र सरकार पैसे देती है और राज्य सरकार भी उसमें कुछ सपोर्ट करती है, तब जाकर के जो फ्री एजुकेशन की पॉलिसी है वो आगे रन होती है। तो जो उस रिपोर्ट में सैंक्शन पोस्ट बताया जाता है उसके हिसाब से ये पद खाली बताए गए थे। अब जो छात्रों की संख्या है उससे पद भरे जाएंगे या नहीं ये तय होता है। कहने का मतलब कि आपके पास सैंक्शन पोस्ट के अनुसार इतना पद तो आपके पास खाली है, लेकिन छात्रों की संख्या के हिसाब से ही टीचर की अ, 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 एक तरीके से रिक्रूटमेंट प्रोसेस आगे बढ़ाया जाता है। तो छात्रों की संख्या जिस प्रकार से आंकड़े में दिखाया जा रहा है, या फिर चाहे आप इस पत्र की बात कर लीजिए या फिर विधानसभा में जो जवाब दिया गया उस पत्र की बात कर लीजिए, दोनों में जो मानक है उसके करीब दिखाया जा रहा है। तो अब ये राज्य सरकार के ऊपर, उनके ऊपर डिपेंड करेगा कि उनके मनसा के ऊपर कि क्या वो इस पद को भरने के लिए इच्छुक हैं या नहीं, क्या उनकी मंशा है या नहीं। क्योंकि अनुपात तो आरटी मानक के हिसाब से ठीक है और आप इसको कोर्ट में चैलेंज भी नहीं कर सकते कि हमारे विद्यालयों में इतने पद खाली हैं। सरकार यही हलफनामा दे देगी कि हमारे पास इतने छात्रों की रजिस्ट्रेशन है और इतने हमारे पास शिक्षक हैं। उसके हिसाब से आप आरटी मानक के हिसाब से देख लीजिए कि आपके पास छात्र शिक्षक अनुपात बिल्कुल बराबर है। तो ये टोटली सरकार के मंशा पर डिपेंड करेगा कि वो शिक्षक भर्ती देना चाहती है या नहीं देना चाहती है। अब आते हैं आपके मेन प्रश्न पर कि दो ग्रुप ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा अलग-अलग क्यों बताया जा रहा है, जबकि एक ही ऑफिस से वो सूचना लेकर के आ रहे हैं। एक फेक बता रहे हैं और दूसरा इसको सही बता रहे हैं। तो इसके पीछे का अलग-अलग माइंड ऑफ परसेप्शन हो सकता है। यहाँ पर फेक बताने वाले का परसेप्शन ये हो सकता है कि अगर इसको सही बता दिया जाता तो हो सकता है कि जो धरने में अभ्यर्थी आ रहे हैं या फिर जो भी धरना रखा जाएगा, हो सकता है कि अभ्यर्थी इन सभी चीज़ों से डीमोटिवेट हो जाए अगर इसको सही बता दिया गया, और इस वजह से वो इसे फेक बता सकते हैं। वहीं पर ऐसे अभ्यर्थी जो इसको सही बता रहे हैं वो उनका माइंड ऑफ परसेप्शन ये हो सकता है, वो ये मान करके चल रहे हों कि अगर इस प्रकार की चीज़ों को लेकर के, निगेटिव खबरों को लेकर के अगर आ, आगे बढ़ा जाए तो हो सकता है कि धरने में ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी इकट्ठा हों। तो ये यही मेन रीज़न है जिसकी वजह से एक ही ऑफिस से दो ग्रुप ऑफ कैंडिडेट खबर लेकर के आते हैं, एक इसको फेक बताता है, दूसरा इसको सही बताता है। जहां तक मेरी बात है तो ना तो मैं इसे फेक मानता हूं और ना ही मैं इसे सही मानता हूं। इस पर मेरा कोई भी कमेंट नहीं है इस लेटर को लेकर के। हाँ, इस आंकड़े में, इस लेटर में जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं उससे मेरा कंसर्न है, और आंकड़े जो विधानसभा में प्रस्तुत किए गए लगभग उसके इक्विवेलेंट है, उसके लगभग समान है। तो हमें इस लेटर से कोई मतलब होना ही नहीं चाहिए कि ये सही है या फिर फेक है। जो आंकड़े हैं उससे मतलब होना चाहिए, और आंकड़े लगभग एग्जैक्ट हैं जो कि विधानसभा में प्रस्तुत किए गए हैं।